Welcome everyone. Today we are going to start our new chapter that is called tissues. तो tissues क्या होते हैं? देखो, सेल्स के बारे में तो हमने पढ़ा ही है, तो आपको पता है कि सेल्स से ही सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म बने होते हैं, जैसे कि प्लांट्स बने होते हैं, प्लांट्स से क्यों एनिमल्स भी बने होते हैं, राइट। तो अब tissues का रोल यहीं पे कहीं ना कहीं आता है। What are tissues? Tissues are groups of cells. जैसे आप देखो, ये बहुत सारे सेल्स का ग्रुप आपको दिख रहा है, ये एक सेल है, ये एक सेल है, ये एक सेल है, ऐसे बहुत सारे सेल्स हैं, ये सब मिलके tissue बनाते हैं। तो बहुत सारे सेल्स जो हैं उनका ग्रुप मिलके एक tissue बनाता है और बहुत सारे tissues मिलके प्लांट्स बनाते हैं या फिर एनिमल्स बनाते हैं, राइट स्टूडेंट्स। तो आप समझ रहे होंगे कि अगर प्लांट्स और एनिमल्स का स्ट्रक्चर समझना है तो tissue को तो समझना ही पड़ेगा। That's why we want to study this chapter. जैसे जैसे इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे आपको tissue का कॉन्सेप्ट और क्लियर होता जाएगा, थोड़ा पेशेंस रखने की जरूरत है। लेकिन अभी के लिए हमें एक नया टर्म समझने की जरूरत है, that is called division of labour या सेल स्पेशलाइजेशन। क्या है ये टर्म, मैं आपको बताता हूं। तो स्टूडेंट्स, आपको तो पता ही है कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं वो यूनिसेलुलर हो सकते हैं, जैसे कि उसका एक एग्जांपल है अमीबा। और एग्जांपल्स दे सकते हो क्या आप? Paramecium, that's a good example, right. ठीक है, फिर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, उसके तो बहुत सारे एग्जांपल्स हमें पता ही है, dog, humans, elephant, what not, right. अब देखो, चाहे वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म हो या यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो, उनको जिंदा रहने के लिए, लाइफ को कंटिन्यू करने के लिए बहुत सारे लाइफ प्रोसेसेस करने पड़ते हैं, जैसे कि मूवमेंट करना पड़ता है, ब्रीदिंग का प्रोसेस करना पड़ता है, डाइजेशन, एक्सक्रीशन, ऐसे बहुत सारे प्रोसेसेस हमारी बॉडी में या कोई भी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म या यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो होता है उसकी बॉडी में चलता रहता है। जैसे देखो, मैं ब्रीदिंग कर रहा हूँ, राइट, तो वैसे बाकी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म भी ब्रीदिंग करते हैं, इनफैक्ट यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म भी ब्रीदिंग करता है। हम लोग डाइजेशन करते हैं, मतलब फूड खाते हैं, उसको डाइजेस्ट करते हैं, तो वैसे बाकी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म भी ये काम करते हैं, इनफैक्ट यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म भी करते हैं। वैसे बाकी सारे लाइफ प्रोसेसेस सबको करने होते हैं, चाहे वो यूनिसेलुलर हो या मल्टी सेलुलर हो। लेकिन स्टूडेंट्स, एक कैच है यहाँ पे। कैच क्या है कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में, जैसे कि अमीबा हो गया, उसमें तो एक ही सेल है ना, सिर्फ एक ही सेल से वो बना होता है, तो उस एक सेल को ही ये सारे काम करने पड़ेंगे, राइट। लेकिन मल्टी सेलुलर में ऐसा नहीं है, उनके बॉडी में तो बहुत सारे सेल्स होते हैं, राइट, तो एक ही सेल को सारे काम करने की जरूरत नहीं है। This is a very important point. In amoeba और any other unicellular organism, all body functions are done by single cell. यहां पे तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, एक ही सेल है, काम सारे कर रहे हैं, तो उसी एक सेल को सारे काम करने ही पड़ेंगे। लेकिन मल्टी सेलुलर में ऐसा नहीं होता है। In multicellular organism different groups of cells perform different functions. इनमें क्योंकि बहुत सारे सेल्स होते हैं तो क्या होता है कि हर अलग-अलग ग्रुप ऑफ सेल्स का अलग-अलग काम होता है। जैसे कुछ ग्रुप ऑफ सेल्स हो सकते हैं जिनका काम है सिर्फ और सिर्फ मूवमेंट पे फोकस करना, वो बाकी कोई काम नहीं करेंगे, वो सिर्फ मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे। फिर कुछ अलग ग्रुप ऑफ सेल्स होंगे जिनका काम होगा सिर्फ ब्रीदिंग पे फोकस करना, वो बाकी कोई काम नहीं करेंगे। फिर कुछ अलग ग्रुप ऑफ सेल्स होंगे जिनका काम होगा सिर्फ डाइजेशन पे फोकस करना, वैसे कुछ अलग ग्रुप ऑफ सेल्स होंगे जिनका काम होगा एक्सक्रीशन पे फोकस करना, एंड सो ऑन। लेकिन बेचारे अमीबा को प्रॉब्लम है या किसी भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को प्रॉब्लम है, उसमें तो एक ही सेल है, उसी को सारे काम करने हैं। समझ में आ रही बात? तो यहीं पे हमारा कॉन्सेप्ट आता है division of labour. आप समझ सकते हैं यहां पर कोई division of labour नहीं है क्योंकि एक ही सेल को सारे काम करने हैं। यहां पे division of labour है, अलग-अलग सेल्स को अलग-अलग काम करने हैं, तो division of labour है। समझ में आई बात? फिर दूसरा टर्म है सेल स्पेशलाइजेशन। देखो जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, आपको अगर ये बोला जाए कि सारे सब्जेक्ट्स दुनिया के आपको पढ़ने हैं, चाहे वो ज्योग्राफी हो गया, हिस्ट्री हो गया, सिविक्स हो गया, इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, साइंस हो गया, मैथ्स हो गया, तो आप क्या करोगे? आप सारे सब्जेक्ट्स पढ़ोगे लेकिन ज़्यादा फोकस तो किसी भी नहीं कर पाओगे, तो सब कुछ आपको थोड़ा-थोड़ा आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर किसी को बोला जाए कि तुम्हें सिर्फ एक ही सब्जेक्ट पढ़ना है, that is ज्योग्राफी, तो पूरा टाइम, पूरी एनर्जी, पूरा एफर्ट वो उसी एक सब्जेक्ट पे लगाएगा, तो उसमें एक बिल्कुल वो स्पेशलाइज्ड हो जाएगा, राइट स्टूडेंट्स? तो वही चीज है यहाँ पे। मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में सेल स्पेशलाइजेशन हो जाता है, जबकि यूनिसेलुलर में नहीं होता है। उसमें एक ही सेल सारे काम कर रहा है तो वो किसी भी काम में पूरी तरह से स्पेशलाइज नहीं होता है। यहां पे एक ग्रुप ऑफ सेल्स सिर्फ और सिर्फ ब्रीदिंग पे फोकस कर रहे हैं, तो वो स्पेशलाइज्ड हो जाते हैं ब्रीदिंग को बहुत इफिशिएंटली करने के लिए। एक ग्रुप ऑफ सेल्स सिर्फ डाइजेशन पे फोकस कर रहे हैं और कोई काम नहीं करना है उनको, दिन रात सिर्फ डाइजेशन पे फोकस करना है, तो वो डाइजेशन में बिल्कुल स्पेशलाइज्ड हो जाते हैं। तो हम बोल सकते हैं कि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में सेल स्पेशलाइजेशन होता है और division of labour भी होता है, जबकि यूनिसेलुलर में ना division of labour होता है ना सेल स्पेशलाइजेशन होता है। समझ में आ रही है आपको बात? और ये जो division of labour या सेल स्पेशलाइजेशन यहां पर होता है वो काफी एडवांटेजियस होता है। क्या एडवांटेज है उसका? Advantage of division of labour in multicellular organism, a different group of cells are specialized in doing different job, so any work is done much more efficiently compared to unicellular organisms, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, राइट स्टूडेंट्स। इसलिए मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो मच मोर इफिशिएंट होते हैं, मच मोर पावरफुल होते हैं, क्योंकि उनमें अलग-अलग सेल्स स्पेशलाइज्ड होते हैं अलग-अलग काम करने के लिए बहुत अच्छे से। समझ में आ रही है बात, राइट? ओके, अब व्हाट इज tissue, अगर आपसे कोई पूछे तो आप क्या आंसर करेंगे? तो students you will answer a group of cells which work together to perform a particular job is called a tissue. तो मैंने आपको पहले बताया था कि tissue is a group of cells, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि किसी भी ग्रुप ऑफ सेल्स को आप tissue बोल दो। Tissue एक ऐसे सेल्स का ग्रुप होगा जो साथ में काम करते हैं आपस में मिलजुल के, to do a particular specific job. एक काम पे फोकस करते हैं वो सारे सेल्स और साथ में काम करते हैं, वैसे ग्रुप ऑफ सेल्स को हम बोलते हैं tissue. Once again, a group of cells which work together to perform a particular job is called a tissue. समझ में आ रही है बात, right? Okay, now plant tissues and animal tissues. तो देखो, प्लांट के बॉडी में बहुत सारे Tissues होते हैं, एनिमल्स के बॉडी में भी बहुत सारे Tissues होते हैं। तो मेरा क्वेश्चन है आपसे कि आपको क्या लगता है, क्या प्लांट के बॉडी में जो Tissues होते हैं और एनिमल्स के बॉडी में जो Tissues होते हैं वो सेम टाइप के होते होंगे या अलग टाइप के होते होंगे? क्या लगता है आपको? सोचें। देखो, प्लांट्स और एनिमल्स में बहुत सारे डिफरेंसेस हैं और क्योंकि उनमें बहुत सारे डिफरेंसेस हैं तो इसका मतलब है कि उनके Tissues भी अलग होते होंगे। कैसे डिफरेंसेस है प्लांट्स और एनिमल्स में आपको ऐसे पता ही है, लेकिन कुछ डिफरेंसेस फिर मैं आपको याद दिलाता हूं। पहला, प्लांट्स आर फिक्स्ड, उनको नागपुर से पूना नहीं जाना होता है कभी, right? But animals are not fixed, उनको एक जगह से दूसरे जगह, एक सिटी से दूसरे सिटी जाना होता है, राइट? तो काफी डिफरेंस है दोनों में देखा जाए तो। फिर प्लांट्स में नॉन यूनिफॉर्म ग्रोथ होता है। देखो, हो सकता है कि प्लांट की ये स्टेम बहुत लंबी हो जाए लेकिन बाकी स्टेम्स उतनी लंबी ना हो, हो सकता है, तो नॉन यूनिफॉर्म ग्रोथ हो सकता है। एनिमल्स में ऐसा नहीं होता है, उनमें हमेशा यूनिफॉर्म ग्रोथ ही होता है। क्या आपने ऐसा देखा है कि टाइगर अगर बड़ा हो रहा है तो उसके आगे वाले लेग्स जो हैं वो बड़े हो जाएं और पीछे वाले छोटे ही रह जाएं? नहीं, जिस प्रोपोर्शन में ये लेग्स बढ़ेंगे उसी प्रोपोर्शन में ये लेग्स ही बढ़ेंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि टेल बहुत लंबी हो जाए मुंह छोटा ही रह जाए, राइट? सब कुछ प्रोपोर्शन में बढ़ता है। तो प्लांट्स में तो नॉन यूनिफॉर्म ग्रोथ होता है लेकिन एनिमल्स में यूनिफॉर्म ग्रोथ होता है। Plants obtain food by photosynthesis, आपको तो पता ही है कि सनलाइट लेते हैं प्लांट्स, फिर फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता है, उससे वो फूड बनाते हैं। लेकिन एनिमल्स के साथ तो ऐसा नहीं होता है। मैं तो नहीं जाता हूँ सनलाइट में, ठीक है, फूड बनाने के लिए कि सनलाइट मेरे पे गिरी और मैंने उससे फूड बना लिया, उसी को खा पी के मैं जिंदा रहता हूँ। ऐसा तो नहीं होता एनिमल्स के साथ। एनिमल्स क्या करते हैं, वो दूसरे प्लांट्स या दूसरे एनिमल्स को खाते हैं। तो animals depend on other animals and plants for food, जबकि प्लांट्स के साथ ऐसा नहीं है, वो अपना फूड खुद फोटोसिंथेसिस से बनाते हैं। Plants have simpler body structure, सही बात है, और एनिमल्स का कंपैरेटिवली कॉम्प्लेक्स बॉडी स्ट्रक्चर होता है, मतलब प्लांट से ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है। तो कहने का मतलब यह है कि प्लांट्स में और एनिमल्स में बहुत सारे डिफरेंसेस हैं, तो नेचुरल है कि उनके Tissues और उनके Tissues अलग टाइप के होते होंगे। ये हमारे लिए थोड़ी सी बैड न्यूज है। बैड न्यूज ये इसलिए क्योंकि अगर दोनों के Tissues अलग टाइप के होते हैं तो दोनों को अलग-अलग पढ़ना पड़ेगा, राइट? अगर सेम टाइप के होते तो एक ही बार पढ़ लेते दोनों को, लेकिन हाँ दोनों को अलग-अलग पढ़ना पड़ेगा। तो पहले कौन सा पढ़ेंगे? ऑब्वियसली plant tissues को, क्योंकि वो थोड़े सिंपल होते हैं। उसके बाद हम animal tissues पे आएंगे। तो let us start studying plant tissues.
राइट स्टूडेंट्स। अब देखो प्लांट के बॉडी में बहुत अलग-अलग टाइप के Tissues होते हैं, उनको हम अब कैटेगराइज करेंगे। तो प्लांट के बॉडी में जितने भी टाइप के Tissues होते हैं उनको आप दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हो। ध्यान देंगे, एक है meristematic tissue, please note the spelling, meristematic tissue. दूसरा है permanent tissue. मतलब प्लांट की बॉडी में बहुत टाइप के Tissues होते हैं, आप उनको दो कैटेगरी में डिवाइड कर रहे हो। एक बोल रहे हो आपकी meristematic tissue, बहुत सारे Tissues आएंगे इस कैटेगरी में और बहुत सारे Tissues आएंगे इस कैटेगरी में, permanent tissue, समझ लो। फिर इनको भी फर्दर कैटेगराइज किया जाता है। meristematic tissue भी तीन टाइप के होते हैं, apical, lateral, intercalary, right. Permanent tissue दो टाइप के होते हैं, सिंपल एंड कॉम्प्लेक्स। फिर ये सिंपल भी कई टाइप का होता है, parenchyma, collenchyma, sclerenchyma, protective. Complex जो होता है वो भी दो टाइप का होता है, फाइलम एंड xylem. प्रोटेक्टिव जो है वो फर्दर दो टाइप का होता है, epidermis and cork. So this is the entire classification of plant tissues. आप देख सकते हैं थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, बट आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है और अभी आपको उसको याद करने का ट्राई नहीं करना है, ठीक है। जैसे जैसे हम चैप्टर में पढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे, वैसे वैसे हम अलग-अलग Tissues को स्टडी कर रहे होंगे और मैं आपको इस तरह से पढ़ाऊंगा कि आपको सारे नाम, सारे क्लासिफिकेशन अपने आप ही याद होते जाएंगे and you will be surprise कि सब कुछ याद हो गया आपको, राइट। तो अभी आप अगर टेंशन लेंगे इनको याद करने की तो बहुत टेंशन हो जाएगी। अभी टेंशन ना लें, अभी बस आप जैसे मैं पढ़ा रहा हूं वैसे वैसे आप आगे बढ़ें। तो अभी बस आप दो याद कर सकते हो, एक meristematic tissue and permanent, right. तो स्टूडेंट्स अगर dronstudy की ये वीडियोस आपको अच्छे लग रहे हैं तो आप प्लीज इनको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स लिखें स्टूडेंट्स, अपने थॉट्स बताएं, हमारे साथ शेयर करें कि आप और क्या चाहते हैं। और इतना ही नहीं स्टूडेंट्स, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट नीचे शेयर बटन पे क्लिक करें और अपने दोस्तों के साथ इन वीडियोस को व्हाट्सएप और फेसबुक पे शेयर करें स्टूडेंट्स, ताकि वो भी इन वीडियोस का फायदा उठा सकें स्टूडेंट्स, राइट।